है आप लग अच्छे होंगे और सेफ होंगे आज का जो वीडियो है एक फेस पैक मैं लेके आई हूँ बहुत सारे ऐसे लोग है जिनकी जो इसकीन है उनके इसकीन से ग्लो बिल्कुल हट चुकी है आपका इसकीन बुरा पुरा मुर्जाया हुआ लगता है डलनेस लगता है त इससे आप लगाओगे तो 100% आपका इसकीन जो है ग्लो करने लगेगा और आपके इसकीन पे एक अच्छा सा ग्लो और एक अच्छा सा फेस आपको देखने को मिलेगा जिनकी साधी होने वाली है वो भी ये फेस पैक लगा सकते है ये फेस पैक लगाने से उनके भी इसकीन बहुत ही अच्छा ग्लो आएगा अगर जिनकी साधी होने वाली है वह पहले ये पैक यूज करेंगे 100% उनके स्कीन जो है वह ग्लो करेगा और वह अपने साधी में भी बहुत खुबसुरा दिखेंगी तो इस पैक में पहले क्या होता है कि हमारा जो हम जान लेते कि हमारा इस जिसके कारण से या कोई chemical product होता है उन सब चीजों से भी हमारा जो skin होता है उनको side effect मिलता है या जादा करके हम धूप में निकलते हैं बाहर निकलते हैं तो उस वज़ा से भी हमारा skin जो होता है वो glow करना खत्म हो जाता है पैक बताने वाली हूँ week में आप लोग दो बार ज यह इसा नहीं है आप उसको पेसें से जाथ 1,2,3,3 week तक यूज़ करो उसके बाद आपको समझ में आएगा कि आपका skin असर कर रहा है वो glow कर रहा है कि नहीं कर रहा है एक बार में ऐसा कुछ भी नहीं होता है कि एक बार में लगाए और ग्लू करने लगाए चाहे आप बाह अधने बाहर से मंगा के नई डाला जो हम घर में रेगुलार यूज़ करते हैं खानपार में बस वही सब चीज में यूज़ करके यह बनाया है और तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मैंने चैनल पर नहीं है तो प्लीज म पर मैंने एक खीरा और एक टामाटर लिया है और फिर खीरा को छील लेंगे अच्छे से पूरा उसका जो छीलका है आपको निकाल लेना है उसके बाद जो है इसका हम कदुकस करेंगे जो मैंने यहाँ पर खीरा का कदुकस कर लिया है उसके बाद जो हमने खीरा का कदुकस किया था उसका पूरा रस निकाल लेंगे खीरा जो होता है हमारी skin के जो open pore से होता है उनको खुला कर देते हैं जो dead skin होते हैं उनको हटा देते हैं खीरा बहुत ही तरह से आपके स्कीन के लिए फायदे मंध होता है उसके बाद जो है अच्छे से आपको रस निकाल लेना है इसका उसके बाद जो है यहाँ पे मैंने एक टमाटर को चौप कर लिया है और इसका हम मिक्सी में ग्रैंट करके पेस्ट बना लेंगे टमैटो का प् बास्ता उसको मिक्स कर देंगे आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से आप मिक्स कर दो क्योंकि आपको फेस और गर्दन दोनों जगह अपलाई करना है तो उस हिसाब से आप अपना प्यूरी को उसमें मिक्स कर दीजे पिर आधा निम्बु लेके उसका बीज निकालके आपको इसका रस उसमें डाल लेना है अगर आपको किसी भी खटापन से लरजी है या किसी भी इसमें से जितनी मैने चीज डाले उसमें से लरजी है तो आप लोग उसे न डाले। आप यहां चाहे तो निम्बू की जगा पे गुलाब जल भी डाल सकते हैं। निम्बू को स्कीप कर सकते हैं। फिर आपको दो चमच बेसन ले लेना है। बेसन की जगह पे आप चाहे तो चंदन पाउडर या मिलतानी मिट्टी भी डाल सकते हैं दू चमच यहाँ आपको ले लेना है जितने में आपका पेस्ट रस्चे से गाढ़ा हो जाए क्योंकि लिक्विट फेम में नहीं छोड़ना गाढ़ा हो जाए फेस्ट पैक की तरह हो और अच्छे से उसको मिक्स करके एक पेस्ट बना लेना है आप यहाँ चाहे तो हल्दी भी मिक्स कर सकते हैं च्चनरव जो घड़ में खाना में यूज करते हो वह वाला हल्दी यूजना करें कस्तूरी हल्दी आता है आप उसे यूज़ करें घर वाले खाना से क्या होता है आपके इसकीन पे रैसे हो जाते हैं दाने निकल आते हैं और बहुत सारे जैसे पीला-पीला आपका फेस लगने लगता है तो कभी भी आप लोग हल्दी घर वाला खाने वाला यूज़ मत किजिए और उसके बाद जो है मैं मलाई करना चाहते हो तो आप लोग कर सकते हो और यहां मैं यहां मैंने मलाई डाल लिया है और इसका अच्छे से पेस्ट बना लेंगे तो यह पेस्ट बन चुका है अब हम इसे अपलाई करेंगे अपने फेस पे फेस पेक लगाने से पहले अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लीजे उसके बाद ही फेस पेक यूज यह आप देख सकते हो बहुत अच्छे से मैंने अपने फेस पे लगा लिया है और आपको गर्दन पर भी लगाना थै फेश और गर्दन दोनों तरफ लगाना है आपको और आई एरिया को छोड़के आपको पूरे फेश पे और गर्दन को कवर कर लेना है फेश पैक से और फिर इसको बीस मिनट के लिए छोड़ देना है जब तक ये आपका फेस पैक जो है ड्राई न हो जागे ध्यान रहे कि आपका face pack 20 मिन तक आपके face पे रहना चाहिए एगर आपका face pack और ड्राई होने लगे तो आप क्या खायेंगे गुलाब जल लेके tap tap करके अपने face को कर सकते है 20 मिन तक इसको अपने face पे apply करना है प्रूडरी ही जब करड़ से मिलाग यहां मैंने फेस पैक अप्लाई कर लिया है अब इसे 20 से 30 मिनट तक छोड़ दूगी जब तक यह ड्राई नहों जाए ड्राई होने के बाद इसे फिर से वाश कर लूँगी यहां 25 मिनट हो चुके है और यह पुरी तरह से ड्राई हो चुका है अब देख सकते हो पुरी ड्राई हो चुकी है अब मैं इसे वाश कर लूँगी ठंडे पानी से आपको इसको वाश करना है और कोई भी फेश वास यूज नहीं करना है सिप पानी से वास करना है आपको यहां पर मैंने wash कर लिया है और एक towel की help से आपको रगर के नहीं पोचना है सिफ tap tap करके पोचना है आपको जिसे पानी जो है वो शूख जाए और उसके बाद जो है आप लोग 2-3 दिन तक कोई भी face wash कोई भी cream इस पर अपलाई न करें और सिफ face pack ये लगाया है दो से तीन दिन तक छोड़े उसके बाद आप लोग face wash यूज़ कर सकते हो आप देख सकते हैं कितना अच्छा glow आगया है फर्स टाइम में ही कितना glow लग रहा है अगर आप लोग ये regular यूज़ करोगे एक दिन छोड़के दुसरे दिन यूज़ करोगे तो ये 100% work करेगा या आप week में दो बार भी कर सकते हैं आप लोगों ने देख लिया इसमें मैंने डाला है बेसान डाला है खीरा डाला है टमाटर डाला है निम्बू डाला है खीरा जो होता है हमारे जो dead skin होते हैं उनको वो open कर देता है हमारे face को अच्छे से clean कर देता है और जो टमाटर होता है वो हमारे skin को glow करने के लिए बहु उसे skip कर दे और अगर आपको सारी चीज़ों से इस इलर्जी है तो आप यह pack यूज न करें वही pack यूज करें जो आपको shoot करता हो अधर्वाइस आप न करें नहीं तो आपको इससे rashes हो सकते है या इलर्जी भी हो सकती है तो आप लोग देख लिए कि आपको कौन सा चीज से लर्जी है कौन से चीस से नहीं है तभी आप लोग उसे यूज़ करें असा करती हूं आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो ठैक्टी फार वाचिन यह भी बाए बाए